कॉंग्रेस के मित्र शायद भरोसा नहीं करें साउथ प्लॉक में नहरू जी का एक चित लगा रहता था मैं आते जाते देखता था नहरू जी के साथ सदन में नौक जौक भी हुआ करती थी मैं नया था पीछे बैठता था कभी कभी तो बोलने के लिए मुझे वाका उप करना पड़ता था लेकिन धीरे धीरे मैंने जगे बढ़ा इन में आगे बढ़ा और जब मैं विदेश मंतरी बन गया तो एक दिन मैंने देखा कि गलियारे में टंगा हुआ नहरू जी का फोटो का एक अगा मैंने का यह चितर कहा गया को यह उत्तर नहीं दिया वो चित्रवा फिर से लवा दिया रहा है क्या इस भावना की कद्र है क्या देश में यह भावना पन पर ऐसा नहीं है कि नहरूजी से मतवेद नहीं थे और मतवेद चर्चा में कंभीर रूट से उबर कर सामने आता है मैंने एक वार पंडी जी से कह दिया था कि आपका में एक लिला जुला जक्तित्व है और आप में चर्चिल भी है और चेंबर लेन भी है तो नाराज नहीं होगे शांद को फिसी बेंट पुट में मुलाकात हो गई और उनने का आज तो बड़ा जोरदार भाषण दिया और हस्ते वे चलेगे और वार्ट कल एसी आलोचल करें तो शमनी को दावड देने हम लोगो बोलना बस करते हैं किया एक ऐक राश्ट रके नातिया थे मिलकर खाम ने आप अगर हमें छोड़ कर आप कोई नया परियोग करना चाहते तो यह को यह आपक कर रहे हैं लेकिन हम जो परियोग कर रहे हैं उस परियोग को आप सफल होने दे यह मैं आपसे अनुरोज जरूं करना चाहिए जब जैनेवा में मानवा अधिकारों के सम्मेलन में कश्मीर के सवाल वो हमारे पड़ो सीरे उठाने का फैसला किया तो फिर उस समय के प्रधान मंत्री शरी नर्सिंग राओ की नदर मेरे उपर गई कि मैं वहां जाकर भारत का प्रकित प्रकृत करने हमारे पड़ोसी देश के लोगों को बड़ा अश्री हुआ वहां के नेताओं को अताजिवा किसी नेता ने कहा भी कि भारत का लोकतंत्र विचित्र लोकतंत्र है कि प्रतिपक्ष का नेता अपनी सरकार के पक्ष को रखने के लिए जेनेवा जाता है और एक हमारा प्रतिपक्ष का नेता जो देश के भीतर ही ऐसी कठनाईयां पैदा करता है जिससे अंतर राश्ट्री बाधाएं और उत्पन्न होती है लोगोंने कहा के नरसिंगराओ जी सरलाद भी नहीं है बड़े चतुराद भी है यह मत समझे के वो केवन देश की एकता का प्रदर्शन करने के लिए भेज रहे हैं कहीं कहीं उनके मन में ये भी हो सकता है कि अगर जन्यवा में बात में बनी खला पृस्ता अपास हो गया तो दोश में हिटसा बठाने के लिए बाच पेई पी बली का बकरा बनाया जा सकता है मैंने इसकर विश्वास लेकिए